नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल के रियर पॉइंट पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम साइस जीकिए के टो फिप्टी क्यूशन निकरा है जिनके अंदर है आपको वेरी वेरी इंपोर्टेंट क्यूशन में कराने वाला ह के टेकिए तो चलिए का आज की वीडियो को शुरू करते हैं परते क्यूशन का श॥ा प्यूशन कर दिजिए एक सुदh परतिरोध परिपत का पा़ फेक्टर क्या है ऐह किक्या होता है? एक, option B आपका सही होगा अगला question देखिए एक साकारी को अपने स्रीर के लिए आप शेक fast force कहां से मिल सकता है जो साकारी होते हैं उनको fast force देखी कहां से मिलता है soya bin से option A आपका सही answer होगा soya bin या पे right answer अगला question देखिए BCG TK किस रोग के विरोध में लगाया चाते हैं किस रोग के विरोध में tuber closest के option B आपका सही answer होगा अगला question देखिए estigmatism एक बिमारी है तो देखिए आप इस अनसर होगा आपका आखों की option B आपका सही हो जाएगा अगला question देखिए हमारे भोजन में संगरास्तम खादय पदार्थ है कौन सा होता है देखिए संगरास्तम खादय पदार्थ सही answer होगा vitamin A आपका सही हो जाएगा अगला question देखिए एक चुमके छेतर विक्षेपित करता है किसको करता है देखिए alpha A आपका सही होगा अगला question देखिए कौन सा vitamin घाव बरने में साहिक है देखिए इससा answer होगा जी friends सभी option जो है रोंग है तो देखिए घाव बरने में जो है vitamin K साहिक होता है तो option जो हमारी सभी रोंग है मिश्प्रिंट है यहाप आपका तो विटामिन के जो है गाव बनने में साइक होता है अगला क्यूशन देखी निमल लिखित में से किस की विदन चमता सबसे अधिक है तो देखी किस की है गामा केड़नो ओप्शन सी आपका सही होगा गामा केड़नो की विदन चमता सबसे अधिक होती है अगला question देखी सूरे में उर्जा किस परक्रिया में पैदा होती है तो यहाँ पर इसे अंसर होगा hydrogen का cell lane परक्रिया से option C आपका सही हो जाएगा दोस्तों देखी सूरे से में जो है vitamin D मिलता है ठीक है और vitamin D जो है मचली के यक्रित के तेल से भी मिलता है hydrogen bomb की सिद्धान्थ पर आधारित है तो यहाँ पर इसे अंसर होगा N ये अंतरित स्रंखला भी किरिया आपका सही हो जाएगा option D right answer अगला question देखी देखी निमलिखित में से कौनसा रोग एक जलवाहित रोग है तो यहाँ पर इसे अंसर होगा dust option A आपका सही हो जाएगा dust एक जलवाहित रोग होता है अगला question देखते है गलुकोमा मानाव शरी के किस अंकी बिमारी है फटा फट कमेंट करिए सही अंसर तो देखी आप इसे अंसर होगा आखों की option D आपका सही हो जाएगा अगला question देखी मानाव शरीर में विटामिन A संचित रहता है तो देखी विटामिन A जो है या करित के अंदर संचित होता है option A या करित आपका सही अंसर होगा अगला question देखी शरीर के किस अंग में समेश्या होने पर डायलेसिस दी जाती है तो देखी किस अंग में किड्नी में option D वरिक या किड्नी आपका सही आंस रोगा अगला question देखी why you मनले दाब को मापने के लिए आउश्यक यह अंतर कौन सा है तो सही आंस रोगा barometer से जो है why you मनले दाब को मापने है option B आपका सही आंस रोगा अगला question देखी परमाणू में नाभिक परिविरतनों के फलसुरूप तरंग या किनने कौन सी हैं तो देखी कौन सी गामा किनने हैं option D आपका सही होगा अगला question देखी uranium 235 नाभिक में क्या होते हैं तो देखी क्या होते हैं proton और neutron की कुल संख्या 235 होती है option D आपका सही हो जाएगा proton और neutron की कुल संख्या 235 होती है uranium 235 के नाभिक के अंदर अगला question देखी परती धावनी मूल धावनी से अलग तब सुनावी पड़ती है जबकि धावनी श्रोत वे प्रावार्थक स्थे के मध्य नियूंतम अंतराल हो नियूंतम अंतराल कितना होना चाहिए तो देखी सही आंसर होगा 17 मेटर option B 17 मेटर आपका सही हो जाएगा अगला question देखी समूदर में डूबी वस्तूं का पता लगा नहीं तू परियुक्त उपकरन कोन सह है तो देखी किस परियोग किसका परियोग के जाता है सोनार का option B आपका सही होगा सोनार या पर राइट आंसर अगला question देखी कौन सी युक्ति विदूत उर्जा को यांतरिक उर्जा में परिवर्तन करती है तो देखी आपका सही आंसर हो जाएगा विदूत मोटर option C आपका सही होगा next देखी किस ग्रह को लाल ग्रह केते हैं फिटापट कमेंट करिए तो देखी आपका मंगल ग्रह को लाल ग्रह का जाता दोस्तों option B आपका सही हो जाएगा अगला question देखी उस ग्रह का नाम जिसमें शूर्य पस्ची में उद्य होता है तो सही आंसर होगा देखी uranus option C आपका सही हो जाएगा uranus यहाँ पर right answer अगला question देखी कर्तरिम उपगरे में विदूत उर्जा का साधन है तो देखी कर्तरिम उपगरे जो होते हैं उनके अंदर विदूत उर्जा का साधन क्या होता है चलिए देखीए dynamo option B आपका सही हो जाएगा dynamo यहाँ पर right answer अगला question देखी निमलकित मेंसे कौनसी बिमारी वायरस के कार्ण नहीं होती है तो आपका सही आंसर होगा typhide बाके सभी खसरा सार्च और चयचक वायरस के द्वारा होने वाली बिमारिया है यह सभी वायरस के द्वारा होती है ठीक है और typhide एक ऐसी बिमारे जो वायरस के द्वारा नहीं होती option D आपका सही जाएगा according to question अगला question देखी एक परकास उत्सरजी डायड बनाया जा सकता है किस से फटाफ़र कमेंट करीए सही आंसर होगा देखी gallium arsenide से option D आपका सही हो जाएगा next देखी silicon और germanium अर्ध चालक है तो सही आंसर होगा tetravalent option A सही हो जाएगा tetravalent या पे right answer next देखी तवरित उर्जा पाने के लिए एक athlete को लेना चाहिए तो या पर सही अंसर होगा देखीए karbohydrate लेना चाहिए दोस्तों तवरित उर्जा पाने के लिए एक athlete को option A कarbohydrate आपका सही होगा अगला question देखी देखी हमने आपको बताये था question भी आ गया है सूरे की रोशने से हम पराप करते हैं तो देखे है विटामिन D जो है हम सूरे की रोशने से पराप करते हैं option D आपका सही हो जाएगा और इसके अलाव़ जो है हम vitamin D को मचली के यकरित के तेले से भी पराप कर सकते हैं पर्शूर मात्रा के अंदर तो देखे आपका सही आंसर हो जाएगा इंसुलीन की कमी से जो है डायबिटीज होती दोस्तों ओप्शन B आपका सही हो जाएगा डायबिटीज यहाँ पर राइट आंसर अगला क्यूशन देखते हैं दोद का घंतव निमन उपकरण के द्वारा मापा जाता है तो सही आंसर होगा लेक्टो मेटर ओप्शन D आपका सही हो जाएगा लेक्टो मेटर यहाँ पर राइट आंसर अगला क्यूशन देखते हैं सिस्मो ग्राप से क्या मापा जाता है तो सही आंसर होगा भुकम की तिरवता को Option A, सही होगा, सिस्मोग्राप सी जो है, बुकम की तरिवता को माप पा जाता है अगला question देखते हैं, सूर्य की केड़ों की तरिवता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं तो देखी, सही अंसर होगा, Actiometer Option C, Actiometer सही हो जाएगा यहापे अगला question देखी, X-ray का अविस्कार किसने किया था तो देखी, सही अंसर होगा, Row Engine के द्वारा जो है, X-ray का अविस्कार किया गया था दोस्तो Option B, सही हो जाएगा, Row Engine, Right Answer अगला question देखी, Reactor Scale ने मलखित की तरिवता को नापता है तो देखी, सही अंसर होगा, Bookamp Option A, Bookamp यहाँ पर सही हो जाएगा अगला question देखी खाद्या उर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं तो देखी, सही अंसर होगा, Calorie में Option A, सही हो जाएगा, खाद्या उर्जा को Calorie में माप सकते हैं अगला question देखी शर्चीवी रमन को उनके 10 कारे के लिए Nobel पुरुषकार मिला था देखी, किस कारे के लिए शर्चीवी रमन को Nobel पुरुषकार दिया गया था फटाबट कमेंट करिए तो देखी, सही अंसर हो जाएगा परकास की परक्रिण के आधार पर Option B, सही होगा C, सहयोगा J, L, Baird Next देखी रडार का उप्योग किस लिए किया जाता है तो देखे किस लिए जाजो, वाईयों आधी को डोड़ने के लिए एवं उनके मार्ग निदेशन के लिए रडार का परियोग किया जाता है और इनका परियोग जो है जो नोशेना होती है उनके द्वारा किया जाता है काफी बार एक्जाम में पूछा गया है कि रडार का परियोग जो है कोन करते हैं तो दोस्तों जो नोशेनिक होते हैं जो नाव चलाते हैं जो भी है वो उनका परियोग करते हैं तो option B आपका सही होगा, रडायर का परियोग जो है, जाजों वायुआ नादी को डोणने, यहां मार निर्देशन के लिए किया जाता है, next देखी, लेक्टोमेटर एक परकार का है, लेक्टोमेटर क्या होता है देखी, हाइड्रोमेटर होता है दोस्तों, option A सही होगा, हाइड्रोमेटर यहाँ पर राइट आंस्वर, next देखी, डाइबिटीज बिमारी स्रीर के जिस अंग को प्रभावित करती है, कौन सा है, देखी, कौन सा पैंक्रियाज, option A सही होगा, पैंक्रियाज यहाँ पर राइट आंस्वर, अगला क्यूश्यन देखी, डैस रोग पानी के मादेम से होता है, तो देखी, हैज़ा जो है, पानी के मादेम से होने वाला रोग है, option D, सही होगा, हैज़ा यहाँ पर राइट आंस्वर, अगला क्यूश्यन देखी, निमले खित में से कौन सा रोग विशानू से होता है, तो यहाँ पर से आंस्वर हो तीनों जो हैं विशानू के द्वारा होने वाले रोग हैं दोस्तों तो option D आपका सही होगा according to question अगला question देखी एक किलोग्राम वायू को संपेडिक में संपेडित करने के लिए क्या गया कारिय नियूंतम होगा जब सुचकांग का मान तो सुचकांग का मान क्या होगा तो देखी सेंसर होगा 1.41 option C सही हो जाएगा अगला question देखी एक यंतर जो दस्मलों को दवी आधारी अंक में बदलता है तो कुछा यंतर देखीए encoder encoder जो है दस्मलों को दवी आधारी अंक में बदल देता है option B आपका सही होगा अगला question देखी आर्दता मापने वाले यंतर को क्या कहते हैं तो सही आन सुरूगा hygrometer option C hygrometer यहाँ पे सही हो जाएगा अगला question देखी मानव में plasmodium का संकरमन उत्पन करता है तो देखी कौन करता है malaria option D malaria यहाँ पे सही हो जाएगा next देखी rail carडियों में dynamometer कार का परियोग होता है तो देखी dynamometer कार का परियोग जो है पट्रियों की अवस्ताव को record करने के लिए dynamometer कार का परियोग के जाता है rail carडियों के अंदर option D आपका सही हो जाएगा अगला question देखी neon lamp का विस्कार निमन में से किसके द्वारा किया गय था तो यहाँ पे सहाएगा Samuel Cohen option C आपका सही हो जाएगा neon lamp का विस्कार जो है Samuel Cohen के द्वारा किया गय था अगला question देखी आपका सही हो जाएगा आज का last question देखी भारत में बेड की सबसे उँची नसल है तो भारत के अंदर देखी सबसे उँची नसल बेड़ों की कौन सी है देखी ए नेलोर option B आपका सही हो जाएगा भारत के अंदर बेड की सबसे उंची नसल जो है नेलोर नसल है तो दोस्तो उप्शन भी आपका सही हो जाएगा तो हमार क्यूस्टन जो है आज के कंप्लेट होचके है अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक ने क्या है फटाफट इस वीडियो को लाइक करिए जितना होच के अपने दोस्तों साथ सेर करना ताकि वो लोग भी जुड़कर अपने एक्जाम के आपर तैयारी कर सकें अगर आप भी चैनल में ने हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जुरू कर लेजिए और दोस्तो फटाफट अपना स्कोर करिए कमेंट करके हमें बता दीजिए आपका स्कोर कह रहते है आज का और दोस्तों साथ में ये भी बताना आज की वीडियो आपको कैसी लगी क्योश्चन कैसी लगी ये हमें कमेंट करके जुरूर बताना तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक गुडबाई, टेक केर, जै हिंद, जै भारत, वंदे मातरम.